गुड़माने इस्टुएंट्स हमने पिछले वीडियो में इंडेक्शन मेथट्स से सम्बंदित कुछ कॉस्टन कराये थे आज हम उसी एक्सरजाइज के कुछ आगे के कॉस्टन देखेंगे तो सभी छापतों देखें यहाँ पर एक कथन दिया है कथन इसका नाम हम दे दे रहें पी एन कथन क्या दिया है कि टू की पावर एन ग्रेटर देन एन यह हमको कथन दिया है और यह हमको क्या करना है सिद्ध करना है यह हमको सिद्ध करना है तो चाहते देखें कि हम सबसे पहले इसकी इंडेक्शन मेंटर के देखते हुए सबसे पहले हम करेंगे एन बरावर बन के लिए कथन के हो जाएका अपका पी गएंड के रहा हो जाएका तू की पावर बन इस ग्रेटर देन बन रावर न किस्तान में हमने क्या रख दिया यह सही है तप रजो होता एक से बड़ा होता है यह सही है अब हमस्टेप टू देखते है यदि हम माल लेते हैं कि कफन P K सही है इसका मदलब क्या होता है? कि हम ये माल लेते हैं कि P के कफन क्या है आपका? 2 की पापर K is greater than K is true ये आपका दिया हुआ है अब हमको ये सो करना है to show that P K plus 1 is also true हम ये सो करेंगे कि K plus 1 के लिए ये कफन सही है आप देखें सभी चात्र है 2 की पापर K plus 1 लिया कितना आ जाएगा? 2 के इन्टू 2 अब हम ये देखते हैं कि यदि अब 2 के जो है बड़ा है K से तो यदि हम बड़े की जगापर छोटी रासी रख दिया है तो overall value क्या हो जाएगी? छोटी हो जाएगी तो यह है छोटी रासी हो जाएगी आपकी 2 के की जगापर K रख दिया इस ग्रेटर देन K प्लस 1 इसका मलब कफन P N N एक्कॉल टू K प्लस 1 के लिए भी सही है तो यह नोट कर लीजे अब इसी तरह से हम कुछ कॉस्ण और देखेंगे अब हम अगला कोशन दिखते हैं यहाँ पर कफन आपका दिया है P N क्या कफन दिया आपका 7 की पावर N माइनस 3 की पावर N 4 से विभाजित यह हमको देखना है सिद्ध करना है ठीक है यह आपको सिद्ध करना है क्लिया तो हम सबसे पहले Step 1 N एकॉल टू 1 के लिए चेक करेंगे N एकॉल टू 1 के लिए हम कैसे चेक करेंगे N एकॉल टू 1 रखिए तो P 1 कफन कितना हो जाएक आपका 7 minus 3 1 एकॉल के लिए हो गए आपका 4 और यह किलियर है कि 4 जो है 4 से विभाजेत है इसका मतलब है कि कतन P N N एकॉल टू 1 के लिए सही है क्लियर N एकॉल टू 1 के लिए सही है अब स्टेप 2 में क्या करेंगे हम माल लो P N N एकॉल टू K के लिए सही है यह हमने माल लिया इसका मेलो क्या होता है कि P K कतन आपको हो जाएगा P K कतन कितना हो जाएगा 7 G power K माइनस 3 G power K यह क्या रासी होगी 4 से विभाजेत है तो 4 से जब विभाजेत कोई रासी होती है तो वो 4 का गुणज होती है तो इसको हम माल लेते हैं इस चार से गुणज है तो 7 वो T माल लिया इसको हमने मान आए माल लो ठीक है जो हमने मान आए अब हम यह दिखाएंगे कि यह सो करेंगे करेंगे अब हम यह जो कथन दिया है के प्लस बन के लिए भी सही दिखाएंगे यह हमको सो करना है तो आप देखेंगे कि के एन की जगह पर के प्लस बन रख दो 7 यह प्लस बन माइनस 3 के प्लस बन इसको थोड़ा साल्व करिए कितना आ जाएगा सेवन कामा निकाल दो तो कितना हो जाएगा आपका यहां बचेगा 7K यहां समय सेवन कामा निकाला तो 7K और हमको यहां पर माइनस 3K माइनस 3K हमको चाहिए है मालों इस तरह से इस पॉम में लाने के लिए तो यहां पर चुकि हमने इसको माइनस किया है तो यहां इसी रासी को प्लस कर देंगे 7 इंटू 3K यह रासी आपके इसमें नहीं था इसमें तो हमने इसको सब्टेट किया वही रासी को इसको में प्लस कर दिया और साथ में क्या है यहां पर माइनस 3 K प्लस 1 अब आप देखते हैं कि यह रासी आपके किसके क्वल है 40 के यह कितना हो जाएगा 7 इंटू 40 इसमें से कामन क्या निकले का 3 के कामन निकल जाएगा अंदर क्या प्लस 1 4-7-3 कितना आगे आपका 4 into 70 और यह 7-3 कितना होता है 4 4 into 3 के अब इसमें से देखेंगे 4 कामन है 4 कामन निकालेंगे यहां क्या प्लस 1 70 प्लस तिरी की अब आप देखते हैं कि यह जो रासी मिल रही हमको वो क्या है आपकी चार का गुणज है यह क्या है चार का गुणज है यह चार का मुल्टीपल है इसका मल्लभ होता है कि 7K प्लस 1 माइनस 3K प्लस 1 चार से बिभाजेता है ठीक है जब के प्लस 1 के लिए सही है तो के प्लस 2 के लिए सही होगा और यह कथन आपका सभी के लिए सही होगा इसका मल्लभ होता है कि P N आप इस ट्रू और एक के लिए सही होगा तो यह आपको मैथेड हम तीन सवाल अभी करें तो इसी तरह से आप इसको यहां से देखें कि हम किस स्टेप पर फोकस कर रहें और किस तरह से इसको लिख रहें आप उसी तरह से आपको सभी कोशन में प्रैक्टिस करना है हम एक औ अब हम एक कोशन और लिख लाए हूं इसमें तो आपको यहां पर कथन दिया हुआ है पी एन एक्वाल टू आपको यह कथन दिया है पी एन कथन है क्या है आपका एन एन प्लस वन एन प्लस फाइव की इन का गुणज है यह हमको दिखाना है तो सबसे पहले स्टेप क्या करेंगे हम एन एक्वाल टू वन के लिए एन एक्वाल टू बन के लिए हम चेक करते हैं कि एन एक्वाल टू बन रखते हैं तो पी वन कथन क्या हो जाए का आपका बन बन प्लस बन बन प्लस फाइव कितना हो गए आपका टू इंटू सिक्स टॉल्व और टॉल्व जो होता है तीन का गुणज होता है कि नहीं तीन का बारा में भाग जाता है तो तीन का गुणज है इसका मनलब पी वन इस प्रू यह सही कतन सही है अब स्टेप टू में क्या करेंगे हम माल लेते हैं एन एकॉल टू बन के लिए कतन पी एन कतन इस तू यह माल लेते हैं कि एक कतन जो है एन एकॉल टू के लिए सही है और हम क्या सो करेंगे कि के के लिए के के लिए भी कि कि सही है यह हम देखाएंगे टीक है की के लिए हम सही लेकि चलेंगे ग़ी के प्लस बन के लिए हमень इसको और जर्थ को करेंगे हूँ है तो सबसे लिए हमको जो डिया है क्या दिया हुआ है एन 靈 probably और N प्लस 2, N प्लस 5, इसको हम माल लेते हैं, चुकि तीन का गुणा अचाह है, इसको 3T, इसको हमने एजूम किया है, माल लिया है, clear? अब आपको N के स्तान पर, sorry, K के लिए तो K कर दीजिए इसको, K, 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 ठीक है, यह आपको दिया हुआ है, अब हम N इकल टू, K प्लस 1, के लिए देखेंगे, तो आपको का करना पदेगा, K के स्तान पर K प्लस 1 रख दिया, K प्लस 1, K प्लस 2, और यहां पर K के स्तान पर K प् हो जाएगा, आपका, K प्लस 6, इसमें से, आप K प्लस 1 को, छोड़ करके, दो का मल्टिप्लाई करो, कितना हो जाएगा, K स्क्वार, प्लस 2K, और प्लस 6K, तो कितना हो गया आपका, 8K, और 6 इंटू 2, 12, अब हम इसको और सिम्बिल करते हैं, K प्लस 1, तो हम देखते हैं, कि K स्क्वार, हमको यहां 5 चाहिए, तो K प्लस 5 की, और यहां 8 था, यहां 3K प्लस 12, इसमें से आपको क्या कामान दिख रहा है, इसमें से K कामान निकाल दो, यहां बच्छेएगा, K प्लस 5, और इसमें से 3 कामान निकाल दो, तो K प्लस 4, अब आप देखें, K प्लस 1 का अंतर मल्डिप्लाई कर देंगे, तो K इंटू, K प्लस 1, और K प्लस 5, और यहां पर कितना हो जाएगा, 3, K प्लस 1, K प्लस 4, तो हम यह दिखते हैं, कि यह वैलू किसके बराबर है, यह वैलू आपकी 3T के बराबर है, 3T, और यह वैलू किसके बराबर है, 3, k plus 1, k plus 4 इद में से 3 को कामा निकाल दिया अंदर क्या बचेगा? P plus, k plus 1, k plus 4 और जब यह 3 का multiple है इसका मलब क्या होता है? यह 3 का गुणज है 3 का गुणज है और जब 3 का गुणज है तो इसका मलब होता है कि कथन जो है आपका P N N equal to k plus 1 के लिए सही है के लिए? जब आपका प्रूफ हो गया तो हमने आपको पिछले वीडियो में 4-5 कोसन कराए थे अभी भी 4-5 कोसन करा दिये तो आप अच्छी दरफ से आपको इस प्रैक्टिस हो गई होगी कि कैसे इसको करना है तो इसके और भी जो कॉसन है आपने यह एक्सराइस के बस इसी पर बेश जहें तो आप इसकी प्रैक्टिस करीए और बार बार करीए तो यह कॉस्टन बहुत हीजी है इसमें लिमेटेट है जाद है इसमें कोई अलग अलग प्रकार के फार्मूले नहीं है सिर्फ एक ही मैतड है और बहुत छोड़ा चेप्टर है और एक कॉस्टन आपको जरूर आना है इसको अच्छे से अटेम करो ठीक है थैंक यू